हेलो ऑल, वेलकम है आप सबका। आज इस सेशन में हम बात करेंगे WRITING SKILLS के अंदर पार्ट्स OF SPEECH के बारे में। अगर अभी तक चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को एंड तक देखना है। बिल्कुल बात करते हैं अगर पार्ट्स OF SPEECH की, तो जो भी हम इंग्लिश में बात करते हैं किसी से या लिखते हैं तो हम Sentances का यूज करते हैं। ये Sentances का करेक्ट होना ज़रूरी है आपके वर्ड्स के पॉइंट ऑफ व्यू से भी और ग्रामर के पॉइंट ऑफ व्यू से भी। तो जो Sentances होते हैं ये बेसिकली बने होते हैं हमारे वर्ड्स के ही कॉम्बिनेशन से, बट इसमें एक कंप्लीट सेंस का होना ज़रूरी है। यानी जो सेंटेंस है वो आपके ग्रुप ऑफ सेंटेंस होता है, बट उसमें एक कंप्लीट सेंस होना चाहिए, थॉट होना चाहिए। एग्जाम्पल के लिए जैसे हम कहते हैं राजू गोज टू स्कूल, ये एक कंप्लीट सेंस निकलता है। कई बार हम जो है Sentances की जगह Phrases का यूज कर लेते हैं। Phrases भी आपके ग्रुप ऑफ वर्ड्स होते हैं, बट उसमें कभी कंप्लीट सेंस नहीं निकलता है। जैसे एग्जांपल के लिए राजू गोज, राजू जाता है, बट एग्जैक्टली कहाँ जाता है कंप्लीट सेंस नहीं निकल रहा है। तो हमें इस तरह के Phrases को अवॉइड करना चाहिए। तो हमें ये भी ध्यान रखना चाहिए कि Sentances जो हैं वो कैपिटल लेटर्स से स्टार्ट होते हैं हमेशा, और उनका जो एंड होता है वो या तो क्वेश्चन मार्क से होता है या आपके फुल स्टॉप से या एक्सक्लेमेशन मार्क से होता है। जैसे एग्जांपल के लिए हमारे ये तीन Sentances हैं, did you work on your project, I complete it yesterday and that is good. तो यहाँ पर स्टार्टिंग आप देखेंगे तीनों ही जगह पर कैपिटल आपका जो वर्ड है यूज किया है और लास्ट में हमने कोई ना कोई पंक्चुएशन मार्क का यूज किया है। तो इन चीजों का थोड़ा सा ध्यान रखेंगे। इसके बाद अगर हम बात करें थोड़ा सा और कैपिटल लेटर्स के बारे में, कैपिटल लेटर्स का कैसे यूज करते हैं, तो यहाँ पर एक छोटा सा रूल है एम आई एन टी एस करके, या अपने मिनट्स करके याद रखना है। इससे इजी हो जाएगा आपके लिए कि कैसे हम जो है कहाँ पर कैपिटल लेटर्स का यूज करते हैं। एम से ये कह रहा है मंथ के नेम से आप याद रख सकते हैं कि मंथ का या डे का या कोई भी जो नेम आएगा उसमें आप हमेशा कैपिटल लेटर्स का यूज करेंगे। जैसे एग्जांपल में यहाँ पर बताया हुआ है इसने यहाँ पर कि आपका जो I will go to college in June, June आपका जे कैपिटल है। ऐसे ही आपका आई है, आई जो है वो आपके आई लेटर को डिनोट कर रहा है कि जहाँ पर भी आप आई से सेंटेंस स्टार्ट करेंगे तो वहाँ पर आप कैपिटल लेटर्स में उसको कन्वर्ट कर देंगे, यानी आई जो है आपका कैपिटल लेटर्स में आएगा। जैसे I play tennis with him every day, तो यहाँ पर आई जो है वो आपका कैपिटल यूज किया है। ऐसे ही अगर एन है, एन से जो है नेम्स को रिप्रेजेंट कर रहा है, यानी किसी भी चीज का जो नेम है आपका वो कैपिटल रहेगा, चाहे वो आपका पर्सन का नेम है, पीपल का नेम है, प्लेसेस का है या आपके डेज का नेम है। एग्जाम्पल के लिए जैसे यहाँ दिखाया है कि this Tuesday Vidya will be in Rajasthan, तो यहाँ पर आपका ट्यूसडे डे का नेम है, टी कैपिटल, विद्या जो है पर्सन का नेम है तो वी कैपिटल, और राजस्थान आपका प्लेस का नेम है तो आर कैपिटल। तो इस तरीके से हम यहाँ पर कैपिटल लेटर्स का इस तरीके से यूज करते हैं नेम्स के लिए। ऐसे ही टाइटल, टी फॉर टाइटल है यहाँ पर। टाइटल का मतलब है हम किसी पर्सन के नेम के आगे कुछ टाइटल्स वगैरह लगाते हैं, जैसे डॉक्टर्स वगैरह या मिस्टर या आपका श्री, तो उस केस में हम जो है वो लेटर कैपिटल लिखते हैं। जैसे यहाँ लिखा हुआ है एग्जाम्पल में Doctor Shah and mister Patel work together तो डॉक्टर का डी कैपिटल है और मिस्टर का एम कैपिटल है। तो इन चीज़ों का थोड़ा सा ध्यान रखना है। लास्ट में है पॉइंट है आपका एस एस में है स्टार्टिंग लेटर ऑफ़ सेंटेंस ये सभी जानते हैं, बहुत ईजी है कि हर सेंटेंस के पहले वर्ड का पहला लेटर कैपिटल होता है, वो कुछ भी हो। जैसे यहाँ the cat ran out of the house में द का टी कैपिटल है। तो ये कैपिटल लेटर्स के लिए रूल थे। इसके बाद बात करें पंचुएशंस की तो पंचुएशन मार्क या पंचुएशन सिंबल्स क्या होते हैं बेसिकली पंचुएशन सिंबल्स वो आपके या पंचुएशन उस तरह के मार्क्स वगैरह होते हैं, जैसे फुल स्टॉप कॉमा जो आपके दो Sentances को या एक सेंटेंस के अंदर दो पार्ट को सेपरेट आउट करते हैं। एग्ज़ाम्पल के लिए यहाँ हमारे पास सबसे पहले है फुल स्टॉप तो बेसिकली फुल स्टॉप जो हम यूज़ करते हैं, वो किसी भी या तो सेंटेंस के एंड के लिए यूज़ करते हैं सेंटेंस के एंड में लगाते हैं, या अगर कोई टाइटल यूज़ कर रहे हैं शॉर्ट फॉर्म वगैरह यूज़ कर रहे हैं, जैसे डॉक्टर वगैरह या मिस्टर वगैरह, उसके एंड में भी लगाते हैं। जैसे यहाँ एग्जांपल दिया हुआ है आपके पास जो सेंटेंस है उसके एंड में लगाएँगे, जैसे यहाँ लिखा his patient call him doctor Sanjay तो डॉक्टर में डी आर के बाद आपने आपका डॉट लगा दिया। तो जो फुल स्टॉप या डॉट है, ये या तो सेंटेंस के एंड में लगता है लास्ट में बिल्कुल उसको कंप्लीट करने के लिए, या हम टाइटल्स वगैरह में इसका यूज़ करते हैं। इसके बाद बात करें अगर हम कॉमा की तो कॉमा जो है ये भी आपका यूज़ होता है, या तो आपके आपके जो सेंटेंस के अंदर अगर में पॉज लाना है फुल स्टॉप की बजाय पॉज पॉज की बात कर रहे हैं यहाँ पर तो पॉज के लिए हम सेंटेंस के अंदर यूज़ करते हैं आपका कॉमा। जैसे एग्जांपल के लिए यहाँ बताया है after the waiter goes give me menu जैसे वेटर ने मुझे मेन्यू दिया आई ऑर्डर्ड फ़ूड मैंने फ़ूड ऑर्डर कर दिया। तो यहाँ पर इस सेंटेंस में पॉज लगाया है, इस कॉमा का यूज़ करके, इस चीज़ का ध्यान रखेंगे। दूसरा हमारे पास एग्जांपल देता है that we can also use comma to separate items when we are listing out more than one two items. जब हमें किसी चीज़ की लिस्ट जो है बता रहे होते हैं सेंटेंस के अंदर तो तब भी हम जो है उनको सेपरेट करने के लिए कॉमा का यूज़ करते हैं, जैसे I bought apples oranges and grapes तो यहाँ और एप्पल और ऑरेंज के बीच में हमने कॉमा लगा दिया। अगर और ज़्यादा होते तो कॉमा लगा के और कर देते हैं हम। लास्ट वाले में एंड लगा देते हैं, उससे पहले हम कॉमा से सेपरेट आउट करते हैं। इसके बाद बात करें हम तो नेक्स्ट है हमारे पास क्वेश्चन मार्क। क्वेश्चन मार्क भी आपका जो है, ये आपका पंचुएशन मार्क है। तो ये बेसिकली जो यूज़ होता है, हम जहाँ पर भी कोई सेंटेंस ऐसा पूछते हैं जिसमें इंटरोगेशन या कुछ पूछ रहे हैं किसी से तो उसके लास्ट में हमेशा हम यहाँ क्वेश्चन मार्क लगाएँगे। ये बहुत ईजी है, ये ज़रूरी है लगाना। जब भी हम किसी से कुछ क्वेश्चन पूछते हैं तो उसके एंड में हम क्वेश्चन मार्क का ये सिंबल लगाते हैं। इसके बाद बात करें एक्सक्लेमेशन सिंबल का तो एक्सक्लेमेशन सिंबल जो है ये बेसिकली हमारा यूज़ होता है जब भी हम कोई हाई फीलिंग्स या स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स दिखाते हैं, जैसे कि आपका सरप्राइज़ अगर हम हो रहे हैं किसी सेंटेंस में या कोई हो रहा है, तो उससे रिलेटेड फीलिंग्स के लिए या कोई शॉकिंग आपका मोमेंट है उसके लिए या एंगर के लिए या सैड फीलिंग है उसके लिए तो हम यहाँ पर एक्सक्लेमेशन सिंबल का यूज़ करते हैं। जैसे एग्जांपल के लिए what a pleasant surprise, कोई खुश हो रहा है, क्या बहुत अच्छा सरप्राइज़ है, तो उसके एंड में हमने यहाँ पर एक्सक्लेमेशन सिंबल लगा दिया। ऐसे ही हम यहाँ पर जो है कंप्लेंट कर रहे हैं यू आर लेट, तो इसमें भी हमने जो है फुल स्टॉप की जगह पर जो है स्ट्रॉन्ग फीलिंग दिखाने के लिए हमने एक्सक्लेमेशन साइन लगा लिया। लास्ट हमारे पास है यहाँ पर एक्सक्लेम आपका एपोस्ट्रॉफ। एपोस्ट्रॉफ जो है कुछ कुछ आपका कॉमा जैसा ही दिखता है, बट यहाँ पर ये डिफरेंस ये है कि कॉमा आपका जो है वो सेंटेंस में आपके वर्ड के बिल्कुल बॉटम में आता है और ये ऊपर की तरफ़ आता है। तो इसके लिए हम जो है इसका कहाँ यूज़ करते हैं, तो कई बार हम इसको जो हिंदी में का के की लगाते हैं, जैसे राम का या सोहन का या राधा की, तो उसमें हम जो है उसके नेम के पर्सन के नाम के बाद जो है यहाँ पर एस लगाते हैं, जैसे Divya's pen, this is Divya's pen, तो दिव्या का पेन है ये, तो दिव्याज पेन के लिए हमने यहाँ पर एपोस्ट्रोफ लगा दिया, ऊपर की तरफ़ आता है बेसिकली। ऐसे ही आर दीज अब्दुल्स बुक, तो क्या ये अब्दुल की बुक्स हैं, तो यहाँ पर अब्दुल्स में अब्दुल के बाद आपका एपोस्ट्रोफ का साइन और फिर एस, तो ये कॉमा जैसे ही होता है बट ये ऊपर की तरफ़ लगता है, नीचे नहीं लगता है। तो इसका मतलब हो गया ये क्या ये अब्दुल की बुक्स हैं। इसके अलावा हम एपोस्ट्रोफ का जो साइन है वो कई बार आपके सेंटेंस को शॉर्ट करने के लिए भी यूज करते हैं। जैसे यहाँ पर है कि लेट अस गो की जगह हम अगर let us गो की जगह शॉर्ट फॉर्म लिखें लेट्स गो, तो यहाँ पर लेट के बाद हम अस की जगह यहाँ पर एपोस्ट्रोफ का साइन लगा के एस लिख देते तो इसका मतलब यही होता है लेट्स गो का मतलब होता है let us गो, ये शॉर्ट फॉर्म है बेसिकली। ऐसे ही ही इज नॉट हेयर में इज नॉट को हम शॉर्ट कर सकते हैं, इज नॉट को इजंट लिख देते हैं कई बार, तो ये भी आपका तरीका है। यहाँ पर हमने एन के बाद जो है एपोस्ट्रोफ का साइन लगाया हुआ है। तो ये आपके शॉर्ट फॉर्म्स जो है इसमें भी हम कई बार जो है शॉर्ट फॉर्म के लिए एपोस्ट्रोफ का यूज करते हैं, तो इनको आपने ध्यान रखना है। इसके बाद अगर हम बात करें बेसिक पार्ट्स ऑफ स्पीच में, तो बेसिक पार्ट ऑफ स्पीच हमारे एट पार्ट्स होते हैं बेसिकली आपके noun, pronoun, verb, adjective, adverb, preposition, conjunction, interjection, ये सब हमारे पार्ट्स ऑफ स्पीच में आते हैं। टोटल एट हैं ये। और ये बेसिकली इनका मतलब होता है, ये बताते हैं कि हमारे सेंटेंस के अंदर किस वर्ड का क्या मीनिंग निकलेगा, ग्रामेटिकली वो कैसे काम करेगा, ये हमारे यही पार्ट्स ऑफ स्पीच बताते हैं। वन बाय वन अगर इनको हम देखें, नाउन की अगर हम बात करें तो जो नाउन है वो आपके वो वर्ड्स होते हैं जो आपके किसी भी, जो कह सकते हैं किसी पर्सन के नेम के लिए या किसी प्लेस का नेम हो, किसी चीज़ का या किसी आइडिया का, किसी भी चीज़ का जो नेम नेम होता है, जो नाम बताते हैं, उन वर्ड्स को हम नाउन कहते हैं। जैसे एग्जांपल के लिए यहाँ पर हमारे पास है Reema wrote a letter, Reema ने एक लेटर जो है वो लिखा है या वो लिखती है।
तो यहाँ पर जो आपके पास आ, हमारे पास रीमा है, रीमा पर्सन है, तो यहाँ पर रीमा आपका नाउन हो गया। इसके अलावा लेटर जो है वो आपका एक थिंग है, तो ये भी आपका नाउन हो गया। तो जो आपके किसी भी चीज का नेम होते हैं सेंटेंस के अंदर, वो वर्ड आपके नाउन कहलाते हैं। ऐसे अगर हम प्रोनाउन की बात करें तो प्रोनाउन आपके वो वर्ड होते हैं जो हम नाउन के प्लेस पर यूज करते हैं, प्लेस ऑफ नाउन। तो जो वर्ड्स हम नाउन के प्लेस पर यूज करते हैं उनको प्रोनाउन करते हैं, कहते हैं। कब यूज होता है ऐसे? जब हम एक ही चीज के बारे में बार बार लिखते हैं कंटिन्यूटी में, तो हम पहले लेटर में तो उस पर्सन का नाम लिखते हैं, बाद में उसका नाम नहीं लिखते, प्रोनाउन यूज करते हैं। एग्जाम्पल के लिए जैसे यहाँ हमने लिखा Reema wrote a letter, Reema ने रीमा लेटर लिखती है, उसके बाद शी इज टायर्ड और वो टायर्ड हो गई, तो यहाँ पर हमने शी इसका रीमा का नाम दोबारा से नहीं लिया, उसकी जगह शी ले लिया। ऐसे शी इज यूज्ड, तो अगर हम तीसरा भी कोई सेंटेंस लिखेंगे तो हम वहां पर शी ही रेफर करेंगे उसको। तो इसमें हमारे पास आई, दे, ही, यू, ये सब एग्जाम्पल हैं आपके आप प्रोनाउन के, जहां पर हम नेम की जगह आपके ही, she, it ये यूज करते हैं बेसिकली। दे। इसके बाद हम बात करेंगे एडजेक्टिव्स की। एडजेक्टिव्स क्या होते हैं? एडजेक्टिव्स वो वर्ड होते हैं जो किसी आपके चीज को डिस्क्राइब करते हैं, किसी चीज की स्पेशलिटी या विशेषता बताते हैं। जैसे यहाँ पर है हमारे पास example, Reema wrote a letter, a long letter. तो यहाँ पर जो है लेटर जो है वो आपका लॉन्ग लेटर है। तो यहाँ जो आपके पास लॉन्ग वर्ड है ये आपकी स्पेशलिटी बता रहा है लेटर की। तो आपका जो लॉन्ग वर्ड है ये आपका एडजेक्टिव हो गया। तो स्मॉल, कलर जैसे हो गया ब्लू, शार्प, लाउड, ऐसे बहुत सारे वर्ड्स हैं जो आपके किसी चीज की स्पेशलिटी या उसके बारे में डिस्क्राइब कर रहे होते हैं, तो वो आपके एडजेक्टिव कहलाते हैं। इसके बाद हम बात करें अगर वर्ब की, तो वर्ब वो वर्ड होते हैं जो किसी तरह के एक्शन को या वर्क को रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे I wrote a letter, Reema wrote a letter में रोट जो है वो आपका वर्क हो रहा है, तो यहाँ पर रोट जो है वो आपका वर्ब है। तो रन, ईट, थिंक, सिट, ये सब आपके क्या हैं, अलग अलग एक्शंस हैं, तो ये आपके वर्ब्स होते हैं जो इस तरह के वर्ड्स होते हैं। इसके बाद बात करें हम एडवर्ब्स की। एडवर्ब क्या होते हैं? एडवर्ब आपके वो वो वर्ड्स होते हैं, इस तरह के वर्ड्स होते हैं जो आपके मीनिंग को इंक्रीज कर देते हैं या बढ़ा देते हैं वर्ब के, एडजेक्टिव के या खुद एडवर्ब की, यानी उसके बारे में और एडिशनल इंफॉर्मेशन दे देते हैं। यहाँ पर कह रहा है कि they answer the question how, how often और व्हेन एंड वेयर। तो किसी भी हम सेंटेंस में अगर और ज्यादा डिस्क्रिप्शन दे रहे हैं तो वो आपकी एडवर्ब से दी जाती है। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर अगर हम बात करें Reema quickly wrote a letter, तो पहले था रोट अ लेटर और अब हमने हम उसमें ऐड कर दिया कि वो क्विकली लिखती है।
यानी बहुत फास्ट या तेज। तो ये क्विकली वर्ड जो है वो उसको और ज़्यादा क्या कर रहा है, उसकी आपका उसमें एड ऑन कर रहा है। तो यहाँ पर क्विकली जो वर्ड है ये आपका एडवर्ब हो गया। इसमें एग्जांपल है जैसे इजली, ऑलवेज, इनसाइड, बिफोर, ऐसे बहुत वर्ड हैं आपके जो एडवर्ब्स में आते हैं, जो हमारे वर्ब की या एडजेक्टिव के मीनिंग को इंक्रीज कर देते हैं, उसकी और ज़्यादा डिटेल बताते हैं। तो ये हमारे आपके पार्ट्स ऑफ स्पीच हैं बेसिक। इसके बाद सपोर्टिंग पार्ट्स ऑफ स्पीच हैं और एक्स्ट्रा, जिसमें हमारे आर्टिकल्स, कंजक्शंस, प्रेपोजिशन और इंटरजेक्शंस आते हैं। इसमें अगर हम बात करें आर्टिकल्स की, तो आर्टिकल्स क्या होते हैं बेसिकली? आर्टिकल्स में हमारे पास आते हैं ए, एन, दा। दा को हम कई बार दी भी पढ़ते हैं। तो ए और एन तो हमारे पास जब हम किसी सिंगल चीज को रेफर कर रहे होते हैं, एक चीज को, तो हम उसके लिए यूज करते हैं। ए का यूज जब हम किसी आपके ऐसे चीज के बारे में बात कर रहे होते हैं जो आपका वॉवल से स्टार्ट होती है, ए आई आई ओ यू से स्टार्ट होती है तो हम एन यूज करते हैं, और इनके अलावा अगर कॉन्सोनेंट से स्टार्ट होती है तो हम ए यूज करते हैं। जैसे एग्जांपल में देखिए यहाँ पर ए बुक की अगर हम बात करें यहाँ पर, तो ए बुक के अंदर हमारे पास बुक जो है वो आपका कॉन्सोनेंट है, तो ए आ गया। एप्पल है, एप्पल का फर्स्ट लेटर ए है, वॉवल है आपका, तो हमने एन यूज कर लिया। ऐसी अम्ब्रेला में यू आपका जो है वो आपका वॉवल है, तो हमने एन लगा दिया। और सन के अंदर हमारे पास यहाँ पर एस है, तो हमने पहले लेटर तो हमने यहाँ पर दा लगा दिया। यहाँ पर अगर एक ही सन है वैसे तो, बट यहाँ पर दा का यूज बता रहे हैं किसी भी जो फेमस चीज होती है उसके नेम के आगे स्पेसिफिक कोई आपकी, तो उसके लिए हम यहाँ पर दी का यूज करते हैं। दी का और भी बहुत ज्यादा यूज होता है वैसे तो। इसके बाद बात करें कंजक्शन की, तो कंजक्शन वो वर्ड्स होते हैं जो आपके दो नाउन्स को या दो Phrases को या दो Sentances को जोड़ते हैं। ऐसे वर्ड्स को हम कंजक्शन बोलते हैं जो जोड़ने का काम करते हैं दो वर्ड्स, Phrases या Sentances को। तो इसमें हमारे पास एंड और बट ये सब वर्ड्स आते हैं आपके कंजक्शन के अंदर। एग्जाम्पल के लिए यहाँ लिखा हुआ है, शी, जैसे एग्जाम्पल दिया हुआ है Sheila wents to market, Sheila market जाती है। I also went to market, मैं भी मार्केट जाता हूँ। तो यहाँ पर हमने दो अलग अलग Sentances की जगह हमने यहाँ लिख लिया Sheila and I want to market, तो यहाँ पर एक साथ लिख लिया शीला एंड आई, शीला और मैं मार्केट जाते हैं। तो यहाँ पर एंड जो है ये हमारा कंजक्शन हो गया। ऐसे यहाँ दो Sentances हैं, do you want oranges, do you want apples. दो अलग अलग बार पूछने की जगह हमने एक साथ ही पूछ लिया डू यू वांट ऑरेंजेस और एप्पल्स। यहाँ पर जो ये और है ये आपका कंजक्शन है। ऐसे ही प्रेपोजिशन की बात करें तो प्रेपोजिशंस भी आपके जो है ये कनेक्टर की तरह काम करता है, बट ये दो वर्ड्स के बीच में कह सकते हैं कनेक्शन प्रोवाइड करता है, कनेक्शन देता है, उनके रिलेशन के बारे में बताता है। जैसे वेयर, वो कहाँ है, कैसे, कब है, या किस टाइम की बात हो रही है या कैसे की बात हो रही है। जैसे यहाँ पर बात कर रहे हैं इन एंड इन जो है आपका ऑन है, एट है, ये आपके प्रेपोजिशंस होते हैं, अंडर। तो इसमें हमारे पास जैसे है the cat is on the roof, तो ये जो आपके ऑन द रूफ, तो ऑन जो है आपका आपका प्रेपोजिशन है। ऐसे ही the shop is at the end of market, market के एंड में है, तो यहाँ एट क्या हो गया आपका प्रेपोजिशन हो गया। तो हम इस तरीके से प्रेपोजिशन यूज करते हैं। लास्ट हमारे पास यहाँ पर इंटरजेक्शन है। इंटरजेक्शन जो है आपके वही स्ट्रॉन्ग जो आपकी फीलिंग्स हैं उस तरह के वर्ड्स को रिप्रेजेंट करता है। इमोशंस को आपके जो है हैप्पीनेस, सरप्राइज, पेन्स, इस तरह के वर्ड्स जो होते हैं वो आपके इंटरजेक्शंस कहलाते हैं। जैसे wow, oh, oh no, thanks, help, तो ये सब आपके इंटरजेक्शन वर्ड्स हैं। तो इस चीज़ का थोड़ा सा ध्यान रखना है। इस वीडियो में इतना ही, और इसके आगे नेक्स्ट वीडियो में हम और इससे ज़्यादा डिस्कस करेंगे, पार्ट्स ऑफ स्पीच को ही एक्सटेंड करेंगे, एक और पार्ट है इसका। तो थैंक यू वेरी मच इस वीडियो को देखने के लिए। अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक भी कीजिए अगर अच्छी लगी है तो, और आप फेसबुक पे हमें फॉलो भी कर सकते हैं। Thank you very much.